नमस्कार, बहुत बड़ी खबर आ रही है बंगाल से। ममता बनर्जी हार चुकी है चुनाव। नंदीग्राम से 1600 वोट ज्यादा वोटों से सुवेंदु अधिकारी जीत चुके हैं। ये बहुत बड़ी खबर है। ममता बनर्जी चुनाव हार गई है। अब उनको कोई मॉरल अधिकार नहीं बनता है कि वो कुर्सी पर रहे, वो अब मुख्यमंत्री नहीं बने क्योंकि जनता ने उनको नकार दिया है। ये बहुत बड़ी खबर है, जनता की बहुत बड़ी जीत है। ममता बनर्जी को करारी शिकस्त दी है सुवेंदु अधिकारी ने और सुवेंदु अधिकारी ने जो चैलेंज किया था उसकी जीत हो गई है। ये बहुत बड़ी खबर है। तो आपको बता दें कि अब ममता बनर्जी क्या करेगी, ममता बनर्जी दोबारा चुनाव लड़ेगी या ममता बनर्जी को इतना भी अकल नहीं है कि उसको अब त्याग पत्र दे जाना चाहिए और टीएमसी के जो विधायक हैं उनको छोड़ देना चाहिए, अब उनको BJP के साथ आ जाना चाहिए क्योंकि मैंडेट ममता के खिलाफ मिला है और सुवेंदु अधिकारी जीते हुए खिलाड़ी हैं, वो सबसे बड़े विनर हैं। असली जीत के हकदार बंगाल में सुवेंदु अधिकारी हैं। सुवेंदु अधिकारी कोई वहां पर CM बनाया जाए क्योंकि ममता बनर्जी को कोई मॉरल राइट नहीं है कि वो अब मुख्यमंत्री बने, क्योंकि ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। पहले लोगों ने चलाया कि 1200 वोटों से जीत रहे, लेकिन ममता बनर्जी आखिरकार हार गई है। ये बहुत बड़ी खबर है। ममता बनर्जी डूब मरो, आग आग मत लगाओ। हम मेरे पास बहुत सारे वीडियो ऐसे आ रहे हैं कि जो बंगाल में कहीं ट्रैक्टर जला रहे हैं, BJP के ऑफिस जला रहे हैं। ममता बनर्जी के गुंडों, देखो तुम्हारी जो लीडर है उसको करारी शिकस्त दे दी है नंदीग्राम के लोगों ने और ये बहुत बड़ी जीत है BJP की, क्योंकि भले वो बंगाल हार चुके हैं लेकिन ममता बनर्जी चुनाव हार चुकी है। वो भले ही वो किसी भी तरीके से CM बनने, लेकिन उसको कोई अधिकार नहीं बनता अब वो CM रहे, क्योंकि जनता की नज़रों में वो गिर चुकी है, क्योंकि वो उसने पैर टूटने का झूठा ड्रामा किया, आज वो पैदल चल के गई, उसने व्हील चेयर तोड़ा, जनता को मूर्ख बनाया, बंगाल के लोगों को मूर्ख बनाया। अब ममता बनर्जी त्याग पत्र दे दो, संन्यास ले लो, जिंदगी से क्यों राजनीति में हो, क्योंकि अब जनता ने तुम्हें झटका दे दिया है। खैर, उनको मुबारकबाद, उनको बधाई। लेकिन आपको हम बताते हैं कि किस तरीके से इस देश के नेता बौखला जाते हैं, वो खुद को बेनकाब करते हैं। आपको बता दें, शरद पवार हैं, उन्होंने बधाई दी, संजय राउत हैं, उन्होंने बधाई दी, और कांग्रेसी तो जीत से नाच रहे हैं, जबकि केरल में उनकी करारी हार हुई है, जहां समुद्र में गोते लगा रहे थे Rahul gandhi. वायनाड खुद उनकी सीट, वहां से Congress की बुरे हाल हैं।
लेकिन जिस तरीके से आपको बता दें कि ये पार्टियां बधाइयां दे रही हैं, जहां BJP हार रही, तीन सीट से पता नहीं कितनी जीती, लेकिन तब भी उसका परसेंटेज बहुत हाई है। लेकिन वहाँ गवर्नमेंट नहीं बनी, इससे पूरा विपक्ष जश्न मना रहा है। लेकिन असम में BJP जीती, वहाँ कुछ नहीं बोल रहे हैं, वहाँ पे EVM हैक हो रखी है। और पौंडुचेरी में Congress गवर्नमेंट थी, वहाँ से वो हार रही है, वहाँ EVM हैक हो रही है। चाहे तमिलनाडु में वहाँ डीएमके अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, Congress कोई नहीं, लेफ्ट पार्टी केरल में जीत रही है। लेकिन कुल मिलाकर ये आपको बता दें कि केवल और केवल ये EVM की जीत है। और आपको बता दें जो तस्वीरें आ रही हैं अब पश्चिम बंगाल से, आग लगाई जा रही है, बिल्कुल BJP के जो ऑफिस वगैरह है वहाँ कार्यालयों पर आग लगाई जा रही है। टीएमसी के गुंडे नंगा नाच कर रहे हैं, क्योंकि ममता बनर्जी खुद एक इस तरीके गुंडी तरीके से उनका जो इस व्हील चेयर का ड्रामा था, अब वो सामने आ रहा है कि किस तरीके से आग लगा रहे हैं। ये लोकतंत्र की जीत बता रहे हैं, विपक्ष इसको लोकतंत्र की जीत बता रहा है। प्रधानमंत्री narendra modi दो बार इतने पूर्ण बहुमत से जीते, आपने देखा किसी विपक्ष के ऑफिस पे आग लगाते हुए या किसी को किसी कार्यकर्ता पर अटैक हुए? नहीं। लेकिन बंगाल में एक अलग ही लोकतंत्र की जीत हुई है, उसको ये ममता वर्सेस मोदी कराना चाहते हैं, जो कि 1200 वोटों से जीत रही है। खुद जैसे उनकी स्थिति थी जीती है, और जो मुस्लिम वोटों के तहत उन्होंने पूरा मुस्लिम वोट एक तरफा उनको गया है, और जो सारी पार्टियां उनको vote दिए, congress party ने खुद की पैर पे कुल्हाड़ी मारी, जो लेफ्ट पार्टियों ने भी उनको सपोर्ट किया। मतलब ये है कि अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारी Congress ने, लेफ्ट पार्टी ने, और BJP को हराने के लिए तो अपनी अपने घर में खुद आग लगाई। और वो ये सोच रहे थे कि शायद इससे BJP का घर जल जाएगा, लेकिन BJP को कोई नुकसान नहीं है, BJP फायदेमंद है और वो विपक्ष में रहेगी। आने वाले चुनाव में विधानसभा में वो ज़रूर वहाँ पर सरकार बनाएगी। लेकिन ममता बनर्जी के गुंडे जिस तरीके से आगजनी कर रहे हैं, वो पूरे विपक्ष का चेहरा दिखाता है कि ये कैसा लोकतंत्र दिखाते हैं। मतलब आपकी आवाज़ अगर आप नहीं जीते, अब दूसरा जीत गया तो वो आप उसको अटैक करेंगे। जैसे ये BJP के ऑफिस के आगे गुंडागर्दी कर रहे हैं, आगजनी लगा रहे हैं, ऐसा ही अगर BJP वाले करते जीत के कि Congress के ऑफिस को आग लगाते, टीएमसी वाले अखिलेश के ऑफिस पे आग लगा देते, ये अखिलेश यादव उनको बधाई दे रहे हैं और वही ये यूपी बिहार वालों को ये गाली दे रही थी ममता बनर्जी। लोकल वर्सेस बाहर का मुद्दा बनाया गया। तो जिस तरीके से चोरी जो भी है जीत आखिर जीती होती है, लेकिन EVM पर अब कोई नहीं बोल रहा है। अखिलेश यादव EVM पर नहीं बोल रहा है, जिसने कहा था कि अगर हमारी पार्टी जीतेगी तो हम EVM को हटाएंगे, लेकिन आज वो उसी EVM को बधाई दे रहा है ममता बनर्जी को। तो कितने बड़े दोगले नेता हैं ये। चाहे आपको Arvind kejriwal हो, delhi की कोई फिक्र नहीं है, उनकी एक लीडर है स्वाति मालीवाल, वो कह रही है कि बड़े दिनों बाद आज बहुत अच्छी खबर मिली है। delhi में ऑक्सीजन से लोग तड़प तड़प के मर रहे हैं, कोरोना से मर रहे हैं, 400 से ज़्यादा आंकड़ा डेली का जा रहा है मरने का। इनको ये एक जो चुनावी वो है वो उसमें खुशखबरी नज़र आ रही है। ये ममता बनर्जी के जीत पर जश्न मना रहे हैं, खुशी मिल रही है इनको। और दूसरी तरफ कहते हैं प्रधानमंत्री narendra modi आ, रैली कर रहे हैं, वो कोरोना फैला रहे हैं। और जो ये गुंडई टीएमसी का जो आज जश्न मना रहे थे, नाच रहे थे, जिस पर निर्वाचन आयोग गुस्सा भी हुआ, उस पर कुछ नहीं बोलेंगे क्योंकि वो विपक्ष है, विपक्ष कोरोना प्रूफ है, विपक्ष ऐसी चीज़ें नहीं कर सकता है। तो जिस तरीके से ममता बनर्जी 1200 वोटों से जीती है, चाहे उन्होंने 200 से ज़्यादा सीटें पाई है, उनको बधाई है, लेकिन यहाँ पर ज़मीन में कोई काम नहीं हुआ, काम बिल्कुल नहीं हुआ, तुष्टीकरण हुआ है, कट मनी की जीत हुई है और उसको और बढ़ावा मिलेगा। चाहे आपने रोज़ वैली हो या शारदा चिट फंड हो, अभी आपने देखा कि किस तरीके से उनके भतीजे भी इसमें इन्वॉल्व हैं घोटालों में। तो कुल मिलाकर ये है कि अगर आप तुष्टिकरण करते हो तो एक संप्रदाय ऐसा है कि वो आंखें बंद करके BJP के खिलाफ vote करेगा, चाहे आप कुछ भी कर लो। तो जितने भी घोटाले हैं, इसी वजह से ये पार्टियां, चाहे congress party हो या अन्य पार्टियां जो सेकुलर मानते हैं, वो अपने आप को घोटाले करते रहते हैं। उनको पता है कि हमारा कोई वोट बैंक है जो हमें किसी भी कीमत पर वोट देगा, और यही हाल ममता बनर्जी का रहा है। तो बंगाल की जो दुर्दशा है, हमारे लोग भी वहाँ पे गए ना तो बहुत ही मतलब इतनी दुर्दशा है कि भारत दुनिया से जितने कदम पीछे है, भारत के जैसे अन्य राज्यों से बहुत पीछे है बंगाल। वहाँ ना रोज़गार है, ना वहाँ इंडस्ट्री है, ना वहाँ कुछ इस तरीके का गुंडई तंत्र है कि धमकाया जाता है, बॉम्ब से अटैक कराया जाता है। और BJP का हारने का सबसे बड़ा कारण रहा है क्योंकि ये जो सेकेंड वेव आई उसमें मीडिया ने किस तरीके से भूमिका निभाई कि इतनी रैलियां कर रहे हैं, मोदी को रैली कैंसिल करना पड़ा, कोरोना का दिखाया गया, जबकि भारत में जो मृत्यु दर है 120वें नंबर पर है, कोरोना से मरने में 120वें नंबर पर, और रसिया में चार लाख से ज़्यादा मौतें हुई, किसी ने वहाँ पर बात नहीं की। पूरे दुनिया में इतनी मौतें हो रही, भारत में बहुत कम, लेकिन एक टूल किट की तरह इसको फैलाया गया किस तरीके से BJP आगे न बढ़वाई, और लास्ट के चरणों में BJP बहुत पीछे हो गई और उनका जो कैडर था वो बहुत ममता बनर्जी जो चाहती थी वो हुआ, इस वजह से ये हुआ। बाकी अभी असम में BJP जीत रही है, चाहे उत्तराखंड के उपचुनाव हो वहाँ पर BJP जीत रही है, जीती, और महाराष्ट्र के उपचुनाव में BJP जीती है, जहाँ तीनों पार्टियाँ एनसीपी, शिवसेना और Congress मिलकर लड़ी थी, और ऐसी सीट जो पहली बार BJP जीती। तो आप लगा सकते हैं कि किस तरीके से ये लोग विपक्ष जो कितना भी अपना गुब्बारा बना ले, लेकिन जब ये मिलेगा तो साथ साथ फूटेगा। कुछ दिनों तक ये ममता बनर्जी के पीछे हवा भरेंगे कि ये है वो है, बहुत बड़ी, जैसे संजय राउत उनको शेरनी कह रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये ममता बनर्जी खुद अपने जाल में फंसेगी और उनके टीएमसी के जो विधायक हैं खुद ब खुद छोड़ेंगे। ममता बनर्जी ज़मीन पे कुछ काम नहीं कर पाएगी, केवल गुंडागर्दी करेगी। जैसे आग लगा रही है वैसे ही आग इनको फिर लगाना है, जनता के लिए कुछ नहीं करना है। और BJP के पास ये चांस था, लेकिन कोरोना की महामारी की वजह से उसको बहुत नुकसान हुआ BJP को। वैसे BJP बहुत सारे राज्यों में जीती है, चाहे पौंडुचेरी में यहाँ पर सरकार बना रही है और असम में दोबारा जीत रही है। तो उनको नहीं दिखाया जाएगा क्योंकि वहाँ पर BJP जीती है। महाराष्ट्र में BJP जीती वो नहीं दिखाया जाएगा, उत्तराखंड में BJP जीती वो नहीं दिखाया जाएगा, लेकिन बंगाल में जो BJP तीन से इतनी आगे निकली है उसको भी BJP की हार बताया जाएगा। और Congress जो कहीं नहीं है वो जश्न मना रही है, तो Congress को ऐसे ही जश्न मनाते रहे, मॉरल विक्ट्री Congress के लिए है और ऐसे ही पतन होते रहे। लेकिन ममता बनर्जी चलो जीत गई, उनको लिए बधाई, और वो जनता के लिए अच्छा काम करे, बंगाल को अच्छा बनाए। बंगाल अगर अच्छा होगा तो पूरे देश के लिए भी अच्छा होगा, बंगाल वासियों के लिए भी अच्छा होगा। लेकिन अगर तुष्टिकरण से ही अगर उसको मिनी दूसरा कश्मीर बनाएगी तो ये पूरे देश के लिए बहुत धक्के की बात होगी। अब देखते हैं कि, कि ममता बनर्जी कैसा शासन चलाती है, लेकिन उसका ट्रेलर तो सामने आ ही गया, आगजनी लग रही है और टीएमसी के लोग जश्न मना रहे हैं। टीएमसी का जश्न ऐसा होता है। जय हिंद, जय भारत।